कभी सरकार की नीतियों से तो कभी प्राकृतिक आपदाओं से घिरा रहता है किसान। अगली समस्या के मिटते भी नहीं है निशान और अगली या आगे की समस्या करने लग जाती है परेशान। बहुत हौसला रखना पड़ता है, ऐसे ही नहीं कहलाता है महान किसान। जय जवान जय किसान। किसान साथियों, किसान की समस्या समाप्त होने का नाम ही नहीं ले रही है। एक समस्या खत्म नहीं होती है, उसके पहले उसके सामने दूसरी समस्या आ जाती है। उसके बारे में पूरी चर्चा करें तो किसान साथियों, पहले सूखे का संकट था, सोयाबीन की फसल मुरझा गई, पानी की काफ़ी ज़्यादा खेच लगी और किसान भाई परेशान हुआ, उसकी फसल बर्बाद हो चुकी थी। उसके बाद में बची कुची फसल इल्लियों ने चट कर दी, उसकी जानकारी भी हमने आपको दी थी। काफ़ी ज़्यादा मात्रा में कीट, रस चूसक कीट और इल्लियाँ जो सोयाबीन की फसल में लगी, जिसके कारण उसकी फसल चौपट हो गई। उससे भी कुछ फसल अगर बची थी तो वह अब काफ़ी ज़्यादा अतिवृष्टि हो रही है, उसके कारण खराब हो चुकी है। और अतिवृष्टि से जो फसलें अभी कटाई के लायक हुई थी उनमें काफ़ी ज़्यादा उगने की समस्या या अंकुरण की समस्या खड़ी फसल में होने लगी है, जिससे कि आप देख रहे हो इस प्रकार से पूरी के पूरी फलियां ही उग गई हैं, दाने उग चुके हैं, उग कर अब वह ज़मीन पर गिर रहे हैं। वह किसान भाइयों के मुंह में से निवाला अभी छीन चुका है। तो इस प्रकार की समस्या से किसान भाई घिरा हुआ है और अभी भी संकट का सामना कर रहा है। हर एक जो है परेशानी जो उसके सामने एक एक करके आ रही है, जिसका हमने आपको पूरा विवरण दिया है। तो यह समस्या अभी किसान भाइयों के सामने नहीं आ चुकी है, पहले की समस्याओं से हमने आपको अवगत कराया था। पर यह जो सोयाबीन की फलियां अंकुरित होने की या दाने अंकुरित होने की समस्या है, यह किसान भाइयों के बीच में अभी काफ़ी ज़्यादा है और सभी किसान भाई इससे ज़्यादा प्रभावित हैं। जिनकी फसल अभी परिपक्व हो चुकी है, दाने भर चुके हैं, उनमें अब उनको कटाई करके अच्छा मुनाफा करने की जो बारी आई थी उस समय भी प्रकृति ने धोखा दिया है और किसान भाइयों के जो मुंह का निवाला अभी छिन चुका है। और जो देख रहे हो आप स्क्रीन पर, इस प्रकार से फसल जो है उगनी स्टार्ट हो गई है, अंकुरण उसका जो है परिपक्व स्थिति में हो गया है, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो मैं सरकार से फिर निवेदन करूंगा कि किसान भाई अभी काफ़ी संकट में है, काफ़ी ज़्यादा एक दो समस्या नहीं, काफ़ी ज़्यादा समस्या उसके अभी पास आ गई है और काफ़ी ज़्यादा संकट में अभी किसान लग रहा है। तो ऐसी समस्याओं से किसान भाई को बाहर ज़रूर निकालें। उनका जो नुकसान हुआ है, कितना नुकसान हुआ है, उसके अनुसार उनको मुआवजा ज़रूर दे। बीमा, fasal Bima करवा रखा है किसान भाइयों ने, काफ़ी दिक्कतों का सामना करके fasal Bima की किस्त भी भरी थी। और इस प्रकार खेत तालाब बन चुके हैं, फसलें चौपट हो चुकी हैं, चारों तरफ पानी पानी भरा हुआ है और कुछ फसल बची थी तो वह अंकुरित होकर नीचे गिरने लगी है, उसमें फलियां ही उग चुकी हैं। काफ़ी बड़ा नुकसान है इसमें, किसान भाइयों के हाथ में कुछ नहीं लग रहा है। तो सरकार से मैं निवेदन करूंगा कि वह जल्दी से जल्दी इसकी जो है पूरी सर्वे करवाए और सर्वे की तो मैं मानता हूँ कि ज़रूरत भी नहीं लगेगी, क्योंकि पूरा के पूरा क्षेत्र ही, पूरा के पूरा मध्य प्रदेश ही इस समस्याओं से प्रभावित है। पहले सूखे का संकट का सामना किया, फिर जो है इल्लियाँ काफ़ी लगी, कीट काफ़ी लगे, उसके बाद अब अतिवृष्टि के कारण भी काफ़ी ज़्यादा लंबे चौड़े क्षेत्र में यह समस्या फैली है, जिसके कारण फसलें तबाह और बर्बाद हो चुकी हैं। तो इन फसलों का जो सरकार को नुकसान देना चाहिए और किसानों को बचाना चाहिए, ताकि वह आगे आने वाले समय में फसलों में खर्चा कर सके। दो पैसे किसान के पास होंगे तो वह आगामी फसल में खर्चा कर सकेगा। तो किसान साथियों, ये समस्या किन किन किसान भाइयों के यहाँ पर है, कितने एरिया में है और कौन कौन सी समस्या और कौन समस्या कौन कौन सी आपके साथ गुजर रही है, कौन सी समस्या से आप गुजर रहे हो, वह सभी चीज़ें कमेंट में ज़रूर बताएं। हमारी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। जानकारी को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें और जय जवान जय किसान भी जरूर लिखें। चैनल पर ऐसी ही खेती से संबंधित जानकारियाँ, सरकारी योजना से संबंधित जानकारी डाल रखी है, आप उन्हें भी जाकर देखें। लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।